हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। रिसेंटली मोहम्मद बिन सलमान और Pakistan के प्राइम मिनिस्टर shebaz sharif के बीच में 7 अप्रैल को मक्का में एक मीटिंग होता है, जिस मीटिंग के बाद Saudi Arabia और Pakistan दोनों मिलके एक ज्वाइंट प्रेस नोट रिलीज करते हैं, जिस पूरे प्रेस नोट में हम कह सकते हैं कि दो चीज़ हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। सबसे पहली बात तो मोहम्मद बिन सलमान बहुत ही बैलेंस तरीके से ये कहते हैं कि भारत और Pakistan दोनों को मिलके Kashmir का जो मसला है उसको Bilateral तरीके से हैंडल करना चाहिए, और उसके बाद Saudi Arabia कुछ प्रोमिसेस करके रखा है और as per that promise Saudi Arabia को Pakistan में कुछ इन्वेस्टमेंट करना। हालांकि ये न्यूज़ कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन हम जो फोकस करने वाले हैं वो इस पहले न्यूज़ के ऊपर फोकस करने वाले हैं। अगर आप जियोपॉलिटिकल न्यूज़ को सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो एक चीज़ आपको समझ में आएगा कि ये न्यूज़ या ये स्टेटमेंट जो दिया गया है मोहम्मद बिन सलमान के द्वारा, ये काफ़ी बैलेंस्ड स्टेटमेंट है। आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि मोहम्मद बिन सलमान ने ऐसा क्यों कहा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये है वो ऑफिशियल फोटो जिसे रिलीज किया गया है और ये मीटिंग होता है 7 अप्रैल को। किसी भी देश के साथ अगर रिलेशन को अच्छे करने हैं तो उसके साथ अगर आप व्यापार करना शुरू कर देंगे तो चांसेस काफी हाई हो जाता है कि दोनों देशों के बीच में जो रिलेशन है वो अच्छा हो जाएगा। बीते कुछ सालों में खास करके जब से मोहम्मद बिन सलमान Saudi Arabia को संभाले हैं तब से हम कह सकते हैं कि Saudi Arabia में काफी सारे चेंजेस हुए हैं, और जो चेंजेस हुए हैं वो काफी लिबरल चेंजेस हुए हैं, या अगर हम उसको बहुत ही न्यूट्रल तरीके से हम समझें तो मोहम्मद बिन सलमान को समझ में आ गया है कि अगर मोहम्मद बिन सलमान या Saudi Arabia लिबरल नहीं होंगे, अगर वो पॉलिसीज को या Saudi Arabia में जो वुमेन का पार्टिसिपेशन है उसको अगर नहीं बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं Saudi Arabia as an country को चला पाना बेहद मुश्किल है। तो इसीलिए भी बीते कुछ सालों में Saudi Arabia, यूएई बढ़ चढ़कर टूरिज्म या इंटरटेनमेंट को प्रमोट कर रहे हैं। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें कि भारत और Saudi Arabia के बीच में कैसे रिलेशंस है, तो आप ये, ये जो मैंने डेटा लिया है ये बाकायदा Saudi Arabia के ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया डेटा है, जहां पे आप साफ देख सकते हैं कि भारत Saudi Arabia का सेकेंड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। ये 2023 का डेटा है। Saudi Arabia भारत को प्राइमरीली ऑयल एक्सपोर्ट करता है और इसके बदले भारत Saudi Arabia को मेडिसिन, मेडिकल इक्विपमेंट्स, खाने पीने के सामान भेजता है। फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में भारत और Saudi Arabia के बीच में जो व्यापार होता है वो 4.53% का इसमें ग्रोथ देखा जाता है। अब ये कहने की जरूरत नहीं है कि जब दो देशों के बीच में व्यापार हो और अगर वो 4.3% के हिसाब से अगर वो बढ़े तो ये अपने आप में काफी अच्छा नंबर हो जाता है। हालांकि मुझे हर वक्त ऐसा लगता है कि भारत के अंदर बहुत इमेंस अमाउंट ऑफ पोटेंशियल है और कहीं ना कहीं हम उस पोटेंशियल का 50% भी इस्तेमाल नहीं करते हैं। मेजॉरिटी ऑफ देशों के साथ हमारा जो रिलेशन है, खास करके जो ट्रेड रिलेशन है, वो डेफिसिट में ही चलता है। उसके अलावा भी जब से इसराइल और हमास के बीच में वॉर शुरू हुआ तब से Gulf of Aden, Red Sea और इंडियन ओशन के आसपास का जो रीजन है वो काफ़ी डिस्टर्ब हो गया और उसके बाद back to back Somalian pirates के द्वारा अटैक किए गए। इस पूरे एपिसोड में हमें एक चीज़ जो सबसे बेहतरीन देखने को मिला वो ये है कि जिस तरीके से इंडियन नेवी ने एक्शन किया सोमालियन पायरेट्स के ऊपर और लगभग जितने जो वहां से कार्गो शिप गुजर रहे थे उनको ये अश्योर किया कि इंडियन ओशन में जब तक इंडियन नेवी वहां पे रहेगा तब तक कोई भी पायरेट, चाहे वो सोमालिया का हो चाहे वो कहीं का भी हो, वो आपका कुछ नहीं कर पाएगा। और ये बेहद ज़रूरी भी होता है। जब आप किसी भी चीज़ को, खास करके जब आप अपने कैपेबिलिटीज़ को लाइव डेमोन्स्ट्रेट करते हैं तो उस वक्त या उसके बाद जो आपका वैल्यू बढ़ता है वो आप शायद शब्दों में उसको बयान नहीं कर सकते। उसके बाद बीते कुछ सालों में भारत में जिस तरीके से स्टार्टअप्स वगैरह बढ़े हैं, जिस तरीके से भारत अपने make in India, make in India initiative को आगे बढ़ाया है, तो बढ़ चढ़कर हम कह सकते हैं कि Saudi Arabia भारत को इग्नोर नहीं कर सकता है या नहीं करना चाहेगा। उसके बाद हम कह सकते हैं कि लगभग एक करोड़ से भी अधिक भारतीय गल्फ कंट्रीज में रहते हैं, जिसमें कि Saudi Arabia और यूएई भारत के लिए सबसे फेवरेबल डेस्टिनेशन है। Saudi Arabia हो गया चाहे यूएई हो गया, इन देशों का डेवलपमेंट में बहुत बड़ा पार्टिसिपेशन है इंडियंस का या इंडियन वर्कफोर्स का। तो जब किसी भी देश के लोग आपके देश में रह के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में इतना बड़ा रोल प्ले कर रहा, तो कभी भी आप ये नहीं चाहेंगे कि आप उस देश के साथ अपने रिलेशन को खराब करें। और उसके बाद आप लोगों ने भी ये कितनी बार नोटिस किया होगा कि भारत भी काफ़ी अच्छे तरीके से कोशिश करता है कि वो देशों के बीच में बैलेंस को बना के रख। अब भारत और Pakistan के बीच में जो रिलेशन है वो खराब है, लेकिन Saudi Arabia कभी भी ये नहीं चाहेगा कि वो भारत के साथ रिलेशन को अपने खराब करे। और क्योंकि Pakistan के बहुत सारे जो आर्मी जनरल्स वगैरह हैं या बिजनेसमैन हैं, उनका बहुत बड़ा जो इन्वेस्टमेंट है वो भी कहीं ना कहीं यूएई और Saudi Arabia में है। इसीलिए मोहम्मद बिन सलमान या Saudi Arabia कुछ इन्वेस्टमेंट Pakistan में भी करके रखते हैं ताकि पॉसिबल जो फ्रेंड है, जो दोस्ती है, उसको मेंटेन करके रख सकें। तो ये सब चीज़ बहुत ही अच्छा है जिसको कि हम समझे पढ़े तो हमें समझ में आएगा कि किस तरीके से एक रिस्पॉन्सिबल लीडर या एक रिस्पॉन्सिबल कंट्री काम करता है। अब अगर Saudi Arabia भारत के Kashmir के मामले में अगर वो कमेंट करते भी मोहम्मद बिन सलमान तो क्या ही करते हैं। वो ये तो कहते नहीं कि Kashmir Pakistan का है, आप Pakistan को दे दो। Pakistan अपने सबसे बुरे दौर से गुजर रहा है और Pakistan में जितना मर्जी उतना इन्वेस्टमेंट हो जाए, Pakistan एज एन कंट्री कभी भी वो डेवलप होने वाला नहीं है। रीजंस इसके पीछे बहुत सारे हैं क्योंकि Pakistan में रेडिकलिज्म काफ़ी ज़्यादा हो गया, एक्सट्रीमिज्म अपने पीक पे है, और वहीं दूसरी तरफ भारत एशिया में हम कह सकते हैं कि बहुत अच्छे तरीके से डेवलप कर रहा है। उसके बाद Saudi Arabia के भी जो रिलेशन है अपने पड़ोसी मुल्क के साथ वो इतना ज़्यादा अच्छा है नहीं। Saudi Arabia और यूएई आपस में एज एन कॉम्पिटिटर काम कर रहे हैं। Saudi Arabia भी ये कोशिश करता है कि वो अपने देश का जो नियम कानून है उसमें काफ़ी ढील बरते, यानी कि लिबरल बनाए। वहीं यूएई हम कह सकते हैं कि वो बहुत ही हद तक टूरिस्ट को अट्रैक्ट करता है। तो Saudi Arabia के रिलेशन यूएई के साथ वैसे ही कॉम्पिटिटर वाला है, इनका रिलेशन ईरान के साथ वैसे ही अच्छा नहीं है। और भी जिस तरीके से बीते छः महीने से इसराइल और हमास के बीच में वॉर है, तो जो मुस्लिम कंट्रीज है वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि Saudi Arabia कुछ ना कुछ प्रेशराइज करे इसराइल को या यूएसए या दोनों को, लेकिन वैसा अब तक होता हुआ दिख नहीं रहा। तो Saudi Arabia ने जो स्टेटमेंट दिया है वो हम कह सकते हैं कि बहुत ही बैलेंस तरीके का स्टेटमेंट है और साथ में अपने आप को भी Saudi Arabia को न्यूट्रल दिखाना है। 2023 के जनवरी के महीने में मोहम्मद बिन सलमान ने यह कहा था कि वो Pakistan में कुछ पाँच बिलियन का इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, जो कि हम कह सकते हैं क्लियरली एक साल से ऊपर हो चुका है, ये इन्वेस्टमेंट अब तक हुआ नहीं है। तो, तो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि Saudi Arabia भी काफ़ी रिलेक्टेंट है इस इन्वेस्टमेंट को करने के लिए। उसके बाद जैसे कि बैक टू बैक चाहे खैबर पख्तूनख्वा हो गया, चाहे बलूचिस्तान प्रोविंस में चाइनीज इंजीनियर्स के ऊपर अटैक हुए हैं, कहीं ना कहीं Saudi Arabia इस चीज़ को भी देखता होगा। और Pakistan में क्योंकि कोई स्टेबल गवर्नमेंट है नहीं, तो अगर इन्वेस्टमेंट भी होगा तो इसके क्रेडिट लेने वाले काफ़ी लोग पहुंच जाएंगे। पिछले साल के सितंबर के महीने में Pakistan के जो उस वक्त केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर थे अनवरुल हक कक्कड़, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था जहां पे वो ये कहते हैं कि अगले दो से पाँच सालों के भीतर Saudi Arabia पाक, Pakistan में 25 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का वो इन्वेस्टमेंट करने वाला है अलग अलग सेक्टर्स में। अब इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि Saudi Arabia के पास पैसे हैं, लेकिन जब आपके पास पैसे होते हैं तो आपके खर्चे भी उसी हिसाब से होते हैं और कोई भी देश इतना बेवकूफ़ नहीं है कि वो वैसे देश में जाके इन्वेस्टमेंट करे जिस देश में पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है और कम से कम 50 अलग अलग आर्म्ड ग्रुप्स बने हुए हैं Pakistan में और शायद ही किसी प्रोविंस में Pakistan की जो सरकार है उसका अपना कोई खास ग्रिप है। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि भारत के पर्सपेक्टिव से जो मोहम्मद बिन सलमान ने स्टेटमेंट दिया वो फेवरेबल स्टेटमेंट है, क्योंकि भारत भी यही चाहता है कि Pakistan और भारत के बीच में जो Kashmir का मसला है उसको Bilateral तरीके से हैंडल करें। वो उसी बीच अगर आप बहुत ही न्यूट्रल तरीके से देखेंगे तो मोहम्मद बिन सलमान ये कोशिश कर रहे हैं कि वो किसी को नाराज़ ना करें और एक्ट ऑफ बैलेंस को मेंटेन करें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.